तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashannt Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे Emudhra लिमिटेड कंपनी को। बात करें तो कंपनी digital signatures इशू करने का काम करती है, एक सर्टिफाइंग अथॉरिटी है और अपने सेक्टर की एक लीडिंग कंपनी है। कंपनी काफ़ी अच्छा बिजनेस है और आज की इस वीडियो में इसी कंपनी का हम फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और डिटेल में हम कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले कंपनी का पूरा बिजनेस प्रोफाइल चेक करेंगे, फिर उसके बाद कंपनी पिछले पाँच साल के फाइनेंशियल चेक करेंगे, जिससे हमें ये पता लग सके कि पिछले पाँच साल में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट वगैरह कैसी ग्रोथ आई है। और लास्ट में हम कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे, जिससे हमें ये पता लग सके कि अगर आज की डेट में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो क्या इस कंपनी के शेयर हमें इसकी अर्निंग के हिसाब से सस्ते प्राइस मिल रहे हैं या फिर महंगे प्राइस मिल रहे हैं। दूसरी बात, ये जो वीडियो अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड बना रहे हैं, अगर आप भी चाहते हैं हम आपके लिए किसी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करें तो हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दें। और अब हम बात करते हैं अपनी कंपनी Emudhra लिमिटेड के बारे में। तो हम बात की कंपनी एक सर्टिफाइंग अथॉरिटी है और company digital signature certificate issue करने का काम करती है और Emudhra ब्रांड के नाम से ही कंपनी अपना बिजनेस करती है। बात करें तो कंपनी एक लाइसेंस्ड अथॉरिटी है, controller of certifying authority CA से मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर, और company under the guideline set by information technology act company काम करती है। तो कंपनी सारे रूल्स रेगुलेशन हिसाब से काम करती है और पूरी सर्टिफाइड एक ऑथराइज कंपनी है। फिर बात करें कंपनी की लीडरशिप की, तो largest certifying authority of India, तो India का टॉप ब्रांड है, सबसे बड़ी कंपनी में से एक कंपनी है digital signature certificate issue करने की। तो एक तो digital signature certificate हो गए, ये इंडिविजुअल लोग यूज़ करते हैं और कंपनीज भी यूज़ करती हैं। उसके अलावा कंपनी और बहुत सारे पी के आई यानी कि पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर के जो सिक्योरिटी सॉल्यूशंस होते हैं बड़े-बड़े एंटरप्राइजेस के लिए, बैंक्स वगैरह के लिए, कंपनीज के लिए, कंपनी वो भी प्रोवाइड करती है। उसके लिए कंपनी काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं जो कंपनी ऑफर करती है अपने कस्टमर्स को। फिर बात करें तो कंपनी कौन किन लोगों को अपनी जो सर्विसेज वो प्रोवाइड करती है, तो मेनली कंपनी जो आ, लोग digital signature यूज़ करते हैं इनकम टैक्स के लिए, टेंडर्स भरने के लिए गवर्नमेंट के, फॉरेन एक्सचेंज के लिए, फॉरेन ट्रेड के लिए, बैंकिंग, रेलवे और बहुत सारी जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है उनको कंपनी कैटर करती है, उनको अपनी सर्विसेज ऑफर करती है। उसमें कंपनी बहुत सारी बात करें तो क्लाउड सर्विसेज भी हैं और साथ साथ कंपनी जो डिजिटल सिक्योरिटी है उसके लिए कंपनी काम करती है। बात करें तो कंपनी दोनों टाइप के कस्टमर्स को हैंडल करती है, बी टू बी और बी टू सी दोनों ही सेगमेंट में कंपनी काम करती है। तो डायरेक्ट कस्टमर से भी हैंडल करती है और बिजनेस बिजनेस ट्रांजेक्शन भी कंपनी करती है। फिर बात करें कंपनी के करंट मार्केट शेयर की, तो अभी जो digital signature certificate company issue करती है उसमें बहुत ही बढ़िया thirty five percent company market share hold करती है, काफ़ी एक टॉप पोजीशन में कंपनी है। उसके अलावा कंपनी एक स्ट्रॉन्ग रिटेल फुटप्रिंट भी होल्ड करती है और जितने भी टाइप के ई साइन और ई स्टैंपिंग सर्विसेज कंपनी सारी प्रोवाइड करती है, तो कंपनी काफ़ी अच्छा नेटवर्क भी डेवलप कर चुकी है।
फिर बात करें कंपनी के बिजनेस वर्टिकल की, तो कंपनी मेनली दो बिजनेस वर्टिकल में काम करती है। पहला है डिजिटल ट्रस्ट सर्विस, यानी कि किसके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हो, कौन ऑथराइज है सिग्नेचर करने के लिए, उसी बंदे ने डिजिटल साइन करें नहीं करें, उस तरह की सर्विसेज। इसमें कंपनी मेनली दो काम करती है। पहला तो वही जो सर्टिफाइंग अथॉरिटी है और कंपनी यहाँ पे डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट इशू करती है और इसमें कंपनी का ई साइन के नाम से ये प्रोडक्ट आता है और लार्जेस्ट सर्टिफाइंग अथॉरिटी हमने बात कर ली। दूसरा, इसमें कंपनी इशू करती है एस एस एल सर्टिफिकेट। ये भी सर्टिफिकेट होते हैं जो वेबसाइट्स वगैरह यूज़ करती हैं और इसमें कंपनी ग्लोबली काम करती है और इसमें कंपनी जो ब्रांड है वो ई एम यानी कि Emudhra साइन के नाम से। दूसरा, कंपनी एंटरप्राइज सॉल्यूशन प्रोवाइड करती है। यहाँ से कंपनी को 75% करना होता है और जो डिजिटल ट्रस्ट सर्विस है वहाँ से कंपनी को लगभग 25% करना होता है। तो मेनली जो कंपनी को ज़्यादा रेवेन्यू है एंटरप्राइज सोल्यूशन से आता है। इसमें कंपनी दो टाइप के काम करती है। पहला है पेपरलेस ट्रांसफॉर्मेशन। इसमें कंपनी ई एम साइनर के नाम से अपना एक ब्रांड होल्ड करती है, अपना एक प्रोडक्ट होल्ड करती है। इसमें कंपनी एंटरप्राइजेस को सोल्यूशन प्रोवाइड करती है पेपरलेस ऑफिस बनाने के लिए। जितने भी कागज हैं, डॉक्यूमेंटेशन है, वो सब डिजिटल हो जाएंगे। उसके जो साइन है, जो ऑथराइज सिग्नेचर वगैरह करने, वो भी सब बात करें तो डिजिटल हो जाएंगे। तो कंपनी इस तरह से इसमें पेपरलेस ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए बड़ी बड़ी कंपनीज को हेल्प करती है। दूसरा है साइबर सिक्योरिटी। कंपनी बहुत सारे साइबर सिक्योरिटी के प्रोडक्ट्स होल्ड करती है जो कि अलग टाइप की सर्विस अपने कस्टमर को देते हैं जो उनको रिक्वायर्ड होती है। उसमें मेनली पहला कंपनी का ई एम ए एस यानी कि authentication, आइडेंटिटी और एक्सेस मैनेजमेंट के लिए कंपनी ने ये प्रोडक्ट डेवलप किया है और ये अपने जो कस्टमर्स हैं उनको इंस्टॉल कर देती है और इसके थ्रू वो सारा सारा जो एक्सेस कंट्रोल का जो मैनेजमेंट है वो कंपनी कर देती है उनके लिए। दूसरा है ई एम सी ए यानी कि सर्टिफाइड अथॉरिटी अगर किसी और को बनना है, आगे किसी को इश्यू करना है डिजिटल सिग्नेचर सर्टिफिकेट के लिए, तो उसके लिए भी कंपनी उनको एक तरीके से अपनी एक अथॉरिटी देती है और आगे वो अपना काम कर सकते हैं उसमें। और तीसरा है ई एम डिस्कवरी। जो E M discovery I T infrastructure को सेफ गार्ड करने के लिए इसके सारे प्रोडक्ट यूज होते हैं। उसमें रिन्यूअल है, ऑटोमेटिक प्रोविजनिंग है और डिस्कवरी सर्टिफिकेट वगैरह कंपनी सारी चीज़ इसमें काम करती है। तो हर टाइप की कंपनी सोल्यूशन प्रोवाइड कर रही है। डिजिटल सिक्योरिटी भी हो गई, साइबर सिक्योरिटी हो गई और पेपरलेस ट्रांसफॉर्मेशन। फिर बात करें कंपनी के ग्लोबल प्रेजेंस की, तो अभी कंपनी का India के अलावा 21 दूसरी कंट्रीज में बिजनेस है और कंपनी ने ऑल ओवर वर्ल्ड बात करें तो सेलर और रीसेलर की पूरी टीम बनाई है, उनके साथ पार्टनरशिप की है जो उसके आगे जो सर्विसेज हैं उसको सेल करने में उसकी हेल्प करते हैं। बात करें कंपनी के ज्योग्राफिकल रेवेन्यू की, तो India से कंपनी को 60% करना होता है और इंटरनेशनल मार्केट से कंपनी को 40% करना होता है। तो दोनों जगह पे कंपनी काफ़ी अच्छा बिजनेस कर रही है। फिर बात करें कंपनी के नेटवर्क की, तो अभी कंपनी उसमें एक लाख तेरह हज़ार चैनल पार्टनर्स, उन बात करें India में भी हैं और आउटसाइड India भी हैं, तो कंपनी ने एक लाख तेरह हज़ार चैनल पार्टनर्स बनाए हैं जो अलग अलग एक तरीके से सेल्स फोर्स के काम करते हैं कंपनी का, उसके जो प्रोडक्ट्स हैं सर्विस हैं उसको बेचने में हेल्प करते हैं। और दूसरा कंपनी उसमें two lakh seventy two thousand ज़्यादा कंपनी रिटेल कस्टमर्स भी हैं जो डायरेक्टली कंपनी के साथ हैंडल बिजनेस करते हैं, उनको बिजनेस देते हैं। तो कंपनी काफ़ी अच्छा नेटवर्क भी जो है डेवलप कर चुकी है। फिर बात करें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो प्रोमोटर्स के पास में कंपनी के 54% शेयर हैं, एफ आई के पास में 5% शेयर हैं, डी I के पास में कंपनी के 15% शेयर है और पब्लिक और दूसरे लोगों के पास में 26% का स्टेक है। तो सभी लोगों ने अच्छा इन्वेस्टमेंट इसमें किया हुआ है और अभी 2 साल पहले कंपनी का आईपीओ आया है, उसमें सब लोगों ने काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट किया है। बात करें इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की तो 20% का इसमें इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर ने भी अपना स्टेक लिया हुआ है। तो सभी लोगों ने काफ़ी अच्छे से इसमें इन्वेस्टमेंट की है। तो कुल मिलाकर बात करें कंपनी के बिजनेस प्रोफाइल की तो काफ़ी अच्छा बिजनेस प्रोफाइल है। बात करें कंपनी का टॉप, India का टॉप ब्रांड है, 35% का मार्केट शेयर है digital signatures में, और दूसरी भी कंपनी जो है काफ़ी सारी सर्विसेज अलग अलग एंटरप्राइज को ऑफर करती है और दोनों ही सेगमेंट में काफ़ी अच्छा बिजनेस आता है। फिर बात करें digital signatures और इस तरह की सर्विसेज की तो आने वाला टाइम सारा ही डिजिटल का होने वाला है। तो अभी जो कंपनियां नॉर्मली काम कर भी रही हैं पेपर वगैरह, वो भी इनके पास आएंगी और कल को और ज़्यादा बिजनेस इंक्रीज होगा। तो ऑलरेडी काफ़ी अच्छा प्रोफाइल है और कंपनी का फ्यूचर भी काफ़ी ब्राइट दिखाई दे रहा है। और अब हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि पिछले 5 साल में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट वगैरह कैसी ग्रोथ आई है, उसके लिए पिछले 5 साल कंपनी का फाइनेंशियल डेटा चेक करते हैं। और सबसे देखें कंपनी का रेवेन्यू तो 2020 में कंपनी थे 116 करोड़ के और लगातार हर साल कंपनी पिछले 5 साल से रेवेन्यू इंक्रीज हो रहे हैं और 2024 में नंबर आ गया 373 करोड़, यानी कि पिछले 5 साल में कंपनी के जो रेवेन्यूज हैं या सेल्स है वो 3 गुनी हो गई है। तो काफ़ी अच्छे से कंपनी अपना बिजनेस कर रही है, काफ़ी अच्छा कंपनी कस्टमर एक्विजिशन काम कर रही है। बात करें परसेंटेज की तो 34% के काफ़ी अच्छे सी ए जी आर से पिछले 5 साल में कंपनी ग्रोथ आई है, तो काफ़ी अच्छा बिजनेस कंपनी कर रही है। फिर बात करें कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट की तो कंपनी काफ़ी अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी मैनेज कर रही है और पिछले 5 साल की जो कंपनी की एवरेज है वो 30% प्लस की है। बीच में 27% भी गया, 35 भी, 37 भी, लेकिन एवरेज की बात करें तो 30% ज़्यादा company operating profit margin manage करे पिछले 5 साल से, तो काफ़ी अच्छा कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी ले रही है। उस समय क्या पता लगता है कि क्लियर साइन है कंपनी की जो भी इनपुट कॉस्ट है कंपनी उसको अच्छे से मैनेज कर रही है, कम कॉस्ट पे कंपनी काम कर रही है और जो कंपनी सर्विसेज ऑफर करती है उसको भी काफ़ी अच्छे प्राइसिंग है, इसीलिए कंपनी को अच्छा डिफरेंस यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छी कंपनी प्रॉफिटेबिलिटी भी मैनेज कर रही है। फिर बात करें नेट प्रॉफिट की तो 2020 में सिर्फ 18 करोड़ का था और अब देखें तो 2024 में तो 76 करोड़, यानी लगभग लगभग 4 गुना कंपनी का प्रॉफिट हो गया पिछले 5 साल में। तो कंपनी अच्छे से अपना सेल्स भी इंक्रीज कर रही है और प्रॉफिटेबिलिटी को साथ साथ मैनेज कर रही है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ डिस्काउंट देके और कम मार्जिन में कंपनी काम कर रही है, अच्छा खासा प्रॉफिट भी कंपनी मैनेज करके चल रही है। तो दोनों ही चीज़ें कंपनी की बढ़िया हैं। फिर बात करें फ्री कैश फ्लो की तो अभी company free cash flow manage नहीं कर पा रही है। पिछले 5 साल में कंपनी एक बार पॉजिटिव फ्री कैश में आई है, अदरवाइज 4 बार कंपनी नेगेटिव फ्री कैश में गई है। अभी कंपनी छोटी कंपनी, स्मॉल कैप कंपनी है, सात साढ़े सात हज़ार करोड़ का कंपनी का बात करें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन है और कंपनी अभी एक्सपेंशन फेज पे चल रही है। इसमें बात की थी अभी ऑलरेडी काफ़ी अच्छा, आ, कंपनी ने लीडरशिप तो होल्ड कर लिया है, काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर भी बना लिया है, लेकिन बहुत सारी कंपनियां अभी इन्होंने एक्विजिशन भी करी हैं और आगे बिजनेस बढ़ाना है, तो कंपनी ज़्यादातर जो अपना प्रॉफिट है वो उसको री इन्वेस्ट कर रही है। अभी free cash flow company manage नहीं कर पा रही है, तो अभी ग्रोइंग फेज पे कंपनी है।
उसके बाद करें डिविडेंड की, तो सेम डिविडेंड बात है, अभी कंपनी ज़्यादा डिविडेंड पेमेंट नहीं करती है, जो भी पैसा उसके पास है वो उसके बिजनेस को एक्सपेंड करने में यूज़ कर रही है। थोड़ा बहुत पिछले दो तीन साल से कंपनी डिविडेंड पेमेंट किया है पंद्रह बीस परसेंट का, अदरवाइज कंपनी अभी ज़्यादा डिविडेंड पेमेंट नहीं कर रही है। और ये ठीक स्ट्रेटजी है कि अभी पैसा जो अपना वो बिजनेस को बढ़ाने लगेगा, जब ज़्यादा पैसा मिलने लग जाएगा, स्टेबिलिटी आ जाएगी, तब ज़्यादा कंपनी डिविडेंड पेमेंट करेगी। अभी कंपनी ज़्यादा जो अपना पैसा है वो बिजनेस को एक्सपेंड करने में यूज़ कर रही है। फिर बात करें कंपनी के डेट बाय इक्विटी रेशियो की, कंपनी कितना लोन लिया है, अपना कितना बिजनेस है, तो कंपनी ने कोई भी लोन नहीं लिया है। कंपनी का डेट बाय इक्विटी जीरो आ रहा है, तो कोई कंपनी को पैसा वापस करने की टेंशन नहीं है, कोई कंपनी का इंटरेस्ट का बर्डन नहीं है, सारा सारा अपना पैसा इन्वेस्टेड है और कंपनी आराम से अपना बिजनेस कर रही है। फिर बात करें कंपनी के रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो कंपनी का रिटर्न इक्विटी भी काफ़ी अच्छा है। लास्ट ईयर कंपनी का रिटर्न इक्विटी चौदह परसेंट का आ रहा है, लेकिन पिछले पाँच साल की बात करें तो उन्नीस परसेंट की पिछले पाँच साल की कंपनी की एवरेज है। आर ओ ई की पंद्रह परसेंट मिनिमम होता है, उससे ज़्यादा किसी भी कंपनी का हुआ तो काफ़ी अच्छा कंपनी का रिटर्न इक्विटी माना जाता है। तो क्लियर हमें दिखाई दे रहा है कि कंपनी काफ़ी अच्छे से रिटर्न जनरेट कर रही है अपने इन्वेस्टर का जो पैसा है उसके ऊपर। तो डेट तो कंपनी हो ही नहीं, तो कंपनी काफ़ी अच्छा आर ओ भी मैनेज कर रही है। तो कुल में बात करें तो कंपनी के सारे फाइनेंशियल अच्छे हैं, सिर्फ कंपनी अभी फ्री कैश फ्लो मैनेज नहीं कर पा रही है। अदरवाइज बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट अच्छे से इंक्रीज हो रहा है, कोई लोन नहीं है कंपनी ऊपर, कंपनी की सेल्स वगैरह काफ़ी अच्छी इंक्रीज हो रही है। तो क्लियर तरीके से हम कह सकते हैं कंपनी काफ़ी अच्छे फाइनेंशियल होल्ड कर रही है और आने वाले टाइम जब कंपनी का बिजनेस बढ़ेगा, सब बढ़ेंगी, तो may be company free cash flow भी मैनेज कर लेगी। और अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि आज की डेट में कंपनी का जो शेयर प्राइस चल रहा है वो इसकी अर्निंग के हिसाब से हमें सस्ते शेयर मिले या फिर महंगे शेयर मिले। और मैं आपको बता दूं, इस तरह की कंपनीज की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूं डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो को वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है। लेकिन बात करें तो अभी इस कंपनी का हमने फाइनेंशियल डेटा चेक किया था, तो अभी company free cash flow hold नहीं कर पा रही है। पिछले तीन साल से लगातार company negative free cash flow में है, तो अभी company free cash flow hold नहीं कर पा रही है, तो zero free cash flow company पास में है। तो उस हिसाब से देखें तो डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस हिसाब से कंपनी कोई वैल्यू नहीं बन सकती, या बात करें तो एक हाईली ओवर वैल्यूड कंपनी है। अभी छोटी कंपनी है तो अभी company free cash flow hold नहीं कर पा रही, तो कंपनी की वैल्यूएशन हम नहीं करेंगे। अब इस कंपनी को हम प्राइस बाय अर्निंग रेशियो आप चेक करेंगे, क्योंकि कंपनी का फ्यूचर अच्छा है, सब चीज़ें, तो धीरे धीरे कंपनी उन सब चीज़ों को पॉजिटिव भी कर लेगी। तो कुल में बात करें तो अभी कंपनी का जो शेयर प्राइस है पहले उसकी बात करते हैं। तो अभी कंपनी का शेयर प्राइस आ रहा है आठ सौ नब्बे रुपये के आसपास कंपनी के जो शेयर है वो ट्रेड कर रहे हैं। और इस आठ सौ नब्बे के हिसाब से बात करें तो कंपनी का जो प्राइस बाय अर्निंग रेशियो आ रहा है वो आ रहा है नाइन्टी का। तो नाइन्टी की बात करें तो काफ़ी high price by earning ratio company के शेयर ट्रेड कर रहे हैं, जबकि इंडस्ट्री की बात करें तो इंडस्ट्री की जो एवरेज है वो चालीस की है। तो उस हिसाब से कंपनी डबल ज़्यादा प्राइस मिल रही है। और वैसे हम इंडिविजुअली बात करें तो किसी भी कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग रेशियो फोर्टी की रेंज में होता है, फोर्टी के आसपास होता है तो कंपनी फेयरली वैल्यूड होती है, उससे ज़्यादा है तो वो ओवर प्राइस की कैटेगरी में आती है, उससे कम में अगर मिलती है तो कंपनी अंडर वैल्यूएशन में होती है। ये एक ऑन एन एवरेज की बात हो रही है। तो एवरेज हिसाब देखें तो कंपनी अपने फेयर वैल्यू के डबल से ज़्यादा प्राइस में मिल रही है।
तो क्लियर हमें दिखाया रहा है कंपनी एक हाईली ओवरवैल्यूड कंपनी है, या बात करें तो कंपनी का हाई प्रीमियम चल रहा है। अब क्यों हाई प्रीमियम चल रहा है या हाई वैल्यूएशन कंपनी है, तो हमने क्लियर देखा कंपनी बहुत ही अच्छे बिजनेस में है, कंपनी का मार्केट शेयर अच्छा है, क्लियर लीडरशिप है कंपनी के पास में, और साथ साथ कंपनी का एफ आईज और डी एस ने भी काफ़ी अच्छा स्टेक्स में लिया है और हमने चेक किया कंपनी का फाइनेंशियल भी अच्छा है। तो सारी चीज़ें पॉजिटिव हैं, तो लोगों के सेंटीमेंट भी उस कंपनी के साथ में है, तो इसलिए कंपनी अभी हाई डिमांड में है शेयर्स। और आईपीओ भी अभी लेटेस्ट ही आया था और कंपनी का जो आईपीओ आया था 2022 में वो सिर्फ ढाई सौ रुपये पे आया था। और पिछले एक साल में बात करें तो पिछले एक साल में कंपनी का शेयर प्राइस डबल हो गया है। नवंबर 2023 में कंपनी का जो शेयर प्राइस था वो चार सौ अस्सी रुपये के आसपास था और अब देखें तो नौ सौ रुपये के आसपास कंपनी शेयर ट्रेड कर रहे हैं। तो कंपनी इस समय हाईली ओवरवैल्यूड है, काफ़ी अच्छा रिटर्न अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स कंपनी दे चुकी है। लेकिन बात करें तो अभी कंपनी सस्ती हमें नहीं मिल रही है, मार्जिन सेफ्टी इसमें नहीं मिल रहा है। कंपनी अच्छी है तो अगर आज की डेट में इसको कंपनी खरीदना है तो आपको प्रीमियम दे के ही खरीदना पड़ेगा। तो दूसरा ऑप्शन क्या है, या तो हम इस कंपनी के प्राइस के करेक्शन होने की वेट कर लें, क्योंकि कंपनी स्मॉल कैप की है और स्मॉल कैप कंपनी ज़्यादातर क्या होता है कि अगर निफ्टी थोड़ा भी गिरता है तो छोटी कंपनियां बहुत ज़्यादा गिर जाती हैं, तब हम इसमें एंट्री ले सकते हैं। मतलब एक तरीके से हम इस कंपनी को अभी अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। दूसरी बात, अगर हमें ज़्यादा टाइम लग रहा है, अभी पता नहीं कब तक इसका शेयर प्राइस कम होगी, बहुत ज़्यादा अभी सेंटिमेंट लोगों के साथ हाई है, तो अभी मैं भी जल्दी से मेरे ख्याल से प्राइस का कम होने वाला भी नहीं है, तो अगर किसी और कंपनी को हम देख लेंगे तो भी अच्छा है। तो जिन लोगों ने अपना पैसा इन्वेस्ट कर रखा है तो वो तो इन्वेस्टर हैं, कोई दिक्कत नहीं, कंपनी का फ्यूचर भी अच्छा, सब अच्छे हैं। लेकिन अगर हम नई एंट्रीज में लेंगे तो बहुत ज़्यादा रिस्क हमारा इंक्रीज हो सकता है, क्योंकि डबल ज़्यादा प्राइस पे कंपनी फ्री मिल रही है। अब जो भी मैंने डेटा चेक किया वो सब क्या है, पास्ट रिकॉर्ड है, चाहे फ्री कैश फ्लो है, प्रॉफिट है, मार्केट शेयर है, वो सब पास्ट रिकॉर्ड है। फ्यूचर में कोई कॉम्पिटिशन आ जाए, कोई और कंपनी बीच में आ जाए, कोई गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशन चेंज हो जाए, तो कुछ भी हो सकता है, तो फ्यूचर का किसी को नहीं पता। तो अगर हम आज के में सस्ते प्राइस में कंपनी खरीदेंगे तो रिस्क हमारा जो है वो कम हो जाता है, लेकिन इस तरह से ओवरऑल कंपनी इन्वेस्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा रिस्क हमारा बढ़ सकता है। तो मेरे हिसाब से तो यही सही है कि अभी हम वेट कर लें, जब प्राइस करेक्शन हो जाए तब हम इस कंपनी को ले लें, फेयर प्राइस है उससे नीचे, या फिर किसी और कंपनी इन्वेस्टमेंट देख लें, क्योंकि कंपनियां अभी छोटी हैं, अगर बहुत ज़्यादा पैसा कमाने लगती है तो एकदम से कॉम्पिटिशन आता है। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, टाटा ग्रुप है और अडानी अंबानी है, तो किसी भी नए सेक्टर में एंट्री ये लोग भी ले सकते हैं। तो अगर कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट में आएगी, एकदम से लगे कि हाँ बहुत बड़े सेक्टर सब्जी है, तो कॉम्पिटिशन कहने के आता है, तो उस चीज़ का हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए। तो इस तरह से बात करें तो कंपनी अच्छी है, लेकिन मेरे हिसाब से अभी सही समय इन्वेस्ट करने के लिए। तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, थोड़ा आप रिसर्च कीजिए, अपने हिसाब से दिमाग लगाइए, फिर आप डिसाइड कीजिए आपको हमसे इन्वेस्ट करना है नहीं करना है। तो इस तरह से बात करें तो कंपनी के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.